हम आपको तस्वीर दिखाने जा रहे हैं पटना के Bus Stand की। चलिए देखिए ये तस्वीर। सड़कों पर फैला सन्नाटा और सन्नाटे में चलते इस Tamtam की आवाज़ और सरपट भागते घोड़े के दौड़ने की आवाज़, उसके टापों की आवाज़ स्पष्ट सुनाई पड़ रहा था। वो आपने वीडियो के प्रारंभ में देख लिया होगा, क्योंकि मैंने उसे शुरुआत इस वीडियो की उसी से की है। अंत तक वीडियो को देखिएगा, ये विनती है आपसे। ये जो पूरा Bus Stand एरिया देख रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि काम चल रहा है, कुछ कुछ काम चल रहा है यहाँ पे छिटपुट। यहाँ ये पूरा आने वाले समय में हम आपको बता दे रहे हैं कि आने वाले समय में ये एजुकेशन हब के रूप पर, रूप में उभर करके सामने आएगा। परिचालन बंद है, बसें खड़ी हैं और इस रास्ते पे चलना आम दिनों में तो काफ़ी मुश्किल भरा होता है। ये छोटी सी दूरी, जितना दूर आप देख रहे हैं, वो जो बोर्ड दिख रहा है, जो वहाँ तक पहुँचने में, यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में पंद्रह मिनट बीस मिनट लग जाता है। और गाड़ी कभी भी एक सीध में तो नहीं चलती है, कभी बाएं कभी दाएं कभी बाएं कभी दाएं। ऑटो वाला का लाइन लगा हुआ रहता है यहाँ पर। बसें हैं जो यहाँ पे पैसेंजर रोड पे ही उतार उतारती है आम दिनों में। और अभी की स्थिति देख लीजिए, जो झोपड़ी देख रहे हैं, पेड़ देख रहे हैं, उसके ठीक उस तरफ Bus Stand है। और Bus Stand, ये एक Bus Stand Patna में और है जो गांधी मैदान में है। पहले हार्डिंग पार्क के पास Bus Stand हुआ करता था, वो उठ करके यहाँ पर आया था, आया है काफ़ी दिन पहले। अब ये Bus Stand अब जा रहा है बैरिया में, जिसका अपडेट हम समय समय पर देते रहते हैं। हम उसका डिस्क्रिप्शन, उसका वीडियो का लिंक वैसे भी डिस्क्रिप्शन में हम पेस्ट कर देंगे। ये फ़िलहाल जो एग्जिस्ट कर रहा है Bus Stand वो है। और यहाँ पर आम दिनों में काफ़ी समस्या रहती है। जो दुकानें देख रहे हैं जो अभी बंद है, यहाँ पे काफ़ी भीड़ रहता है जब ये दुकानें खुली रहती हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ कुछ काम भी चल रहा है और यहाँ पे बांस से घेर दिया गया है Bus Stand के गेट को, गेट नंबर एक, गेट नंबर दो, गेट नंबर थ्री, ऐसे कई गेट हैं इसमें। और सामने जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं बड़ी सी, वो बिल्डिंग है आर्यभट्ट यूनिवर्सिटी की कॉलेज की और ये Patna GPO R block Gandhi Maidan Kargil Chowk जाने का ये रास्ता, ये पटना जंक्शन जाने का सीधा रास्ता है। अभी इक्का दुक्का गाड़ियाँ आपको चलती हुई दिख रही है और Bus Stand का जो एरिया है वो काफ़ी बड़ा है। ये देख सकते हैं कि अभी तक हम Bus Stand के एरिया में ही चल रहे हैं, आगे भी बसें खड़ी हैं और ये जो रोड की चौड़ाई देख रहे हैं, ये रोड रोड की चौड़ाई आम दिनों में ये घट करके काफ़ी छोटा हो जाता है। वजह लोग जहाँ तहाँ गाड़ियों को खड़ा करते हैं, बसें खड़ी हो जाती है, दुकानें लग जाती है, तो चौड़ाई कम जाती है और ट्रैफिक की समस्या बढ़ जाती है। अभी एकदम साफ सुथरा और क्लीन दिख रहा है ये। और यहाँ पे ये बस स्टॉप है, ये Bus Stand का, Mithapur Busstand का, लेकिन यहाँ पे बसें लगती नहीं है। जो लोकल बसें हैं वहाँ यहाँ पे लगनी चाहिए, वो पीछे लगती है। ये देख सकते हैं किस प्रकार से कतार में बसें खड़ी हैं। हम आपको ये तस्वीर दिखा रहे हैं। मैं आ, कल्पना कोई तो नहीं कर सकता था कि इस तरह का दृश्य भी पटना में देखने को मिलेगा Bus Stand का, जैसा दृश्य अभी देखने को मिल रहा है। वैसे तो अभी हर जगह जहाँ भी जो भी दृश्य देखने को मिल रहा है आ, वो एक तरह से नया दृश्य है और वो नयापन लिए हुए है, क्योंकि ऐसे दृश्यों की कल्पना कोई नहीं कर सकता है। लेकिन ऐसी ऐसी स्थिति परिस्थिति बन गई है कि ये करना पड़ रहा है ना चाह कर भी। तो खैर समय है, अच्छे समय आते हैं, बुरे समय जाते हैं, ये प्रक्रिया चलती रहती है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, हिम्मत बना करके रखना है। और ये देख सकते हैं कि ये कितना क्लीन और साफ़ सुथरा सड़क लग रहा है। बगल में गंदगी दिख रहा होगा हल्का फुल्का, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना साफ सुथरा दिख रहा है। तो ये Bus Stand की तस्वीर है। इसके बाद हम आपको जो अगला वीडियो हम आपको कल दिखाएंगे, उसमें आपको आगे जो पुल बन रहा है, Bus Stand कर भी गया फ्लाईओवर जो बन रहा है, आर ब्लॉक के पास जो फ्लाईओवर बन रहा है और दीघा आर ब्लॉक जो रोड बन रहा है, उसका भी कुछ कुछ हम आपको झलक दिखाने की कोशिश करेंगे, अपडेट देने की कोशिश करेंगे। और इन सब के अलावा हम आपको Bus Stand जो अभी नया बन रहा है बैरिया में, उसका लेटेस्ट अपडेट क्या है, क्योंकि उसका बहुत सारा काम हो गया था, तो उसका लेटेस्ट अपडेट क्या है वो भी हम देने की कोशिश करेंगे।
उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Bus Stand की ये तस्वीर देख करके आपको आश्चर्य भी हुआ होगा और अच्छा भी लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, ताकि हर अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। बिहार के विकास की तस्वीर आप तक पहुंचती रहे, उसके लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। हम फिर मिलेंगे किसी और नए अपडेट के साथ। इंसान का नमस्कार, जय भारत, जय बिहार।